पर एक ज़रूरी मैसेज है साध संगत जी, बहुत ज़रूरी। हमारे शहर में सी एच एम कॉलेज है, उसके प्रीमिसेस में चालीस कौवे मरे हुए पाए गए हैं। चालीस कौवे। और कई जगह पर कबूतर ऐसे मिले हैं, जब डॉक्टरों ने चेक किया तो जो बेसिक वजह जो पता चली, जो ज़्यादा करके सबको पता चली, कुछ हमारे यहाँ के एक डॉक्टर है, डॉक्टर राज जी, जो AMRITVELA TRUST की तरफ से भी सारे उल्हासनगर में जाके पहले से भी खुद भी वो करते हैं, सारे कुत्तों को बिस्किट डाल के आते हैं, सब जानवरों का ख्याल रखते हैं, वो डॉक्टर है जानवरों के। उन्होंने बताया कि डिहाइड्रेशन की वजह से ये पक्षी मर रहे हैं। डिहाइड्रेशन देखिए साथ संगत जी, कमाल की बात है, पानी में तो कोई खर्चा भी नहीं लगता। हम में इतनी भी कॉमन सेंस नहीं है कि इतनी गर्मी आ गई है कि अपने अपने घरों के बाहर पक्षियों के लिए एक बर्तन में पानी भर के रख दें ताकि उनको पीने के लिए पानी मिल सके। इतना तो कर लीजिए साध संगत जी, इतना तो हमें जागृति होनी चाहिए। हम गुरु से माफ़ी मांग रहे हैं कि हमें बख्श दे हमारी गलतियों की वजह से। इतना कुछ जिसने दिया, हम पक्षियों के लिए पानी तक नहीं रख सकते, पशु पक्षियों के लिए। सारी संगत से, सारी मानवता से हाथ जोड़कर बेनती है मेरी, सब लोगों से, अपने अपने घर के बाहर, बालकनी में, अपने टेरेस पर पशु पक्षियों के लिए पानी के बर्तन भर के रखिए। कौवे मरे हैं भूख से, आप ये भी पता चल जाए आपको वो खाते क्या हैं। कौवे खाते हैं बूंदी और सेव, उनके लिए ये रखिए, वो चावल वगैरह ये सब चीज़ें नहीं खाते, ज़्यादा करके वो खाते हैं बूंदी और सेव। जो कबूतर हैं वो खाते हैं बाजरा और जवारी, ये डालिए अपने छत पर, क्योंकि मुझे जो डॉक्टर ने कहा है, राज डॉक्टर जी हैं हमारे, उन्होंने कहा है कि वो ये खाते हैं, कबूतर के लिए ये दाना रखे और कौवे के लिए वो रखे, और पानी का बर्तन तो रख ही सकते अगर ये भी ना कर सके तो, कि कम से कम प्यास से तो ना कोई मरे पक्षी। और सारी संगत से अपील है, हमारे नंबर आप लोगों के पास है जो चार चलते हैं बार बार, हेल्पलाइन नंबर्स AMRITVELA TRUST के। अगर आपको कोई भी पक्षी कहीं पर कोई बीमार दिखे, कोई जख्मी दिखे, कोई मरता हुआ दिखे, कोई लगे ऐसा है, क्योंकि AMRITVELA TRUST ने यहाँ पर वो फैसिलिटी शुरू कर दी है, चालू हो चुकी है हमारे यहाँ पर, जहाँ पर पक्षियों का इलाज होता है, डॉक्टर रखे गए हैं जो उनको दवाइयाँ देते हैं, उनको ट्रीटमेंट करते हैं, पक्षियों को वो ठीक करके फिर छोड़ देते हैं। यहाँ पर Darbar में शुरू कर दिया गया है। तो आपको कोई भी यहाँ पे कोई पक्षी ऐसा दिखे जो बीमार है, आप इन हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन कीजिए, हमारे डॉक्टर वहाँ पे आएंगे, उस पक्षी को ले जाएंगे, उसे ठीक करके फिर से वो आकाश में उड़ा देंगे। गुरु नानक मेहर करे, गुरु नानक मेहर करे। हम मेहर मांग रहे हैं। बाबा नंद Singh जी वचन करते थे, Daya Chahiye Toh Daya कर भी, उससे तो दया मांगता है कि मुझ पे दया करो, खुद किसी पे दया नहीं करता। दया जाने जी की किसी पुण्य दान करे। वो इंसान ही नहीं, सबसे बड़ा धर्म है दया, सबसे बड़ा धर्म दया है। चाहे कोई मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर उसके भीतर दया नहीं है तो वो धार्मिक कहलाने के लायक नहीं है। मत कहे अपने आप को धार्मिक। अगर आपके पास पशु पक्षी आपके आसपास भूखे मर रहे हैं तो हम उसकी दया के काबिल नहीं है फिर साध संगत जी।
जितनी हो सके दास हर बार आपसे बेनती करते हैं, जितना हो सके अपने आसपास पड़ोस में नज़र डालिए। आपकी जितनी कैपेसिटी है, ज़रूरी नहीं आपने एक लाख को ही खिलाना है। स्वामी विवेकानंद जी कहा करते तू सौ को नहीं खिला सकता, एक को खिला, पर खिला ज़रूर, क्योंकि भगवान ये नहीं देखता कितने लाख को कितने हज़ारों को खिलाया है, भगवान भावना देखता है किस भावना से खिलाया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक।
हमारी कैपेसिटी जितनी है, कोई गरीब आदमी किसी एक को खिला देगा, उसका वो भी हमारे एक लाख के खिलाए से ऊपर है। भावना जितनी कैपेसिटी, अगर आप दो को खिला सकते हो दो को खिलाओ, पर खिलाओ, दया करो, Daya Chahiye Toh Daya Karo, मांस का सेवन बंद करो, ये प्रण कर लो मन में, अंडा मांस मछली शराब सब छोड़ दो इस वक्त। देखिए लॉकडाउन में शराब नहीं मिल रही, शराबी जी रहे हैं ना, जी रहे हैं ना। गुरु के कहने पे छोड़ दो भाई, उस समय आने से पहले छोड़ दो, जब डॉक्टर कहे शराब पिएगा तो मर जाएगा, किडनी फेल हो जाएगी। गुरु के कहने पर छोड़ दो, गुरु से दया मांगो, वो दया करेगा जब हम दूसरे पे दया करेंगे, जब हम अपने पे दया करेंगे।